प्लीज सब्सक्राइब खबर प्लस 18 फॉर दा लेटेस्ट नीज अन अपडेट कमर कसी हुई है और खासकर कांगी जुनों को और प्रदेश के लोगों को कि राजस्थान की जमीन से यहां पर आगाज किया जाएगा उसके बाद पूरे देश में यह मेसेज लेकर राहूल जी हम सब लोग जाएंगे 28 सारी को जो कारक्रम होगा उसमें भारी संख्या में यहां पर लोग अपस्तित रहेंगे और राजस्थान में जैपूर में जब जब राहूल गांदी जी का सोने गांदी जी का कोई कारक्रम हुआ है वो हमीशा इतियासिक हुआ है वो इस बार विशेश शूप से नौजवानों पर चातरों पर बिरोजगार पड़े लड़के लड़कियों के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं उनको यह आमन्तित करकर उनकी ताकत दिखेगी यह सरफ कांग्रिस की ताकत नहीं है यह नौजवानों की ताकत को यहाँ पर जग जाहर करने के लिए हम लोग कारक्रम कर रहे है 28 सारी का कारक्रम फाइनल हो चुका है मुखमंदी जी भी आये थे उन्होंने इस बात को देखा हमारे सब मंत्री पताफ सिंग जी, रगू जी, धर्मदी जी, हम सब बैठके है विवस्था बना रहे हैं कि कांग्रिस का कारक्रम है लेकिन इसमें युवाओं को प्रास्मित्ता देनी की जो पहल राहुन गांदी जी ने की है उसके मुकाम तरह हम लोगों को पहुचाना है और देश में आज जो हालात मिर्मित हुए हैं उसके लिए कौन जिमेदार है चुनाब 6 मेने पहले हुए अभी से ही लोग परिशान हो चुके हैं द्योग बंद हो रही है कारकानों बेर ताला लग रहा है नौकनियों की चटनी हो रही है कृशी और मैनुफैक्ट्रिंग सब जगे गरावट आ रही है पूरी दुनिया में जो आज GDP ग्रोथ कम हो रही है उसमें आज भी अख़वार में आया है कि उसमें भारत की जो और त्वस्ता धीमी हुई है उसका बहुत बड़ा योगदान है तो इन सब बातों को सुर्ख्यों में लाने के लिए दुबारा इन इशूस को रिखांकित करने के लिए राहूल गांदी जी यहां पर आ रहे है उनका हम बड़े हर्श रोला से स्वागत करेंगे हर बार के तरह और मुझे खुशी है कि राइस्थान को अखिल बारति कॉंगर्स कमिटी ने चुना है इस विशाल जनसभा को आयुजद करने के लिए यह भी चर्चा है कि राहूल गांदी अब इस तारिकों सद्न विदानसभा का साथ चालू होगा उसमें अनेक मुद्दों पर चर्चा होगी लेकिन कॉंग्रिस ने अखिल बारति कॉंग्रिस कमिट ने ने किया है ICC ने कि जहां जहां कांग्रिस का शासन है वहाँ पर समयधान कानून को हम सब लोग मानते हैं लेकिन परदेश की जनता का प्रतिनित करते हैं विदानसभा के सदस से अपनी मत रखने का दिगार हम सब लोगों को है तो रिजूशन पास करने में कोई बादा किशी को नहीं है हम यतना ही कहना चाहते हैं कि जो कानून शायद संभवत सुप्रीम कोर्ट की स्कूटनी में पास ना हो उस पर पुनर विचार के इन सरकार को करना चाहिए ये विदानसभा पंजाब के लोगों ने इसको सर्बसंदी से पारिद कर रखा है हम लोग भी ऐसा प्रस्ताव लेकर आएंगे ताकि सरकार सोचे कि देश में आंदोरन हो रहा है कोई कारण होगा ना उस पर दुबारा अपने विचार करें और इस कानून को विड्राव करने की आगरे करने के लिए पूरे विदानसभा के सबस्दस मैं उम्मीद करता हूँ 24-25 को काम होगा